अब तुम first year, second year, third year, fourth year, किसी भी ईयर में हो, तुम बीसीए कर रहे हो, एमसीए कर रहे हो, चाहे तुम बीटेक कर रहे हो, कॉलेज अभी तुम्हारा स्टार्ट होने वाला है, हो चुका है, किसी भी कंडीशन में हो, एक इंपॉर्टेंट चीज़ तुम्हें करनी पड़ेगी कॉलेज में जाके, वो है dsa. किस टाइप की जॉब तुम टारगेट कर रहे हो, कौन से टीयर ऑफ कॉलेज में हो, उस पर डिपेंड करेगा तुम कौन से ईयर में जाके ये चीज़ कर रहे हो, बट dsa करना पड़ेगा। उसके लिए मैं तुम्हारे लिए पूरा एक प्रॉपर dsa का roadmap लेके आया हूँ एंड AI को तुम कैसे यूज़ कर सकते हो एक्चुअली dsa को बेटर पढ़ने में, वो भी तुम्हें इस वाले वीडियो में मिलने वाला है। स्टेप बाय स्टेप सारे प्रॉम्प्ट, सारी चीज़ें मैं तुम्हें बताऊंगा। So hi guys, I am Nishant Chahar, I am an ex Microsoft software engineer currently building AlgoPrep and तैयारी। बिना किसी देरी के जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब इस वीडियो में ना एक चैलेंज भी है, ये 90 डेज dsa challenge हम स्टार्ट करने वाले हैं। अब इसमें एग्जैक्टली क्या होगा सारी डिटेल्स मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा, बट एक इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि तुम्हें चैलेंज स्टार्ट करना है। जीतने वालों को AlgoPrepX का सब्सक्रिप्शन मिलेगा, इसके बारे में मैं आगे बताऊंगा कैसी चीज़ें होंगी। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, dsa करने से पहले तुम्हें डिसाइड करना पड़ेगा तुम्हें कौन सी लैंग्वेज करनी है। अब अगर तुम किसी अच्छी फैंग कंपनी में जाना चाह रहे हो, फिर कोई भी ऐसी कंपनी में जाना चाह रहे हो जहाँ पे 6, 7, 8, 10, 15, 20, 30 लाख का पैकेज मिल रहा होता है, वहाँ पे लैंग्वेज से इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। The major important part is कि तुम प्रॉब्लम सॉल्व कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। अगर तुम प्रॉब्लम सॉल्व कर पा रहे हो तो किसी भी लैंग्वेज में तुम प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो, it is well and good. So इस चीज़ में टाइम वेस्ट नहीं करना है कि मैं जावा करूँ या C++ करूँ, कोई भी एक उठा लो। मैंने दोनों के रिसोर्सेज तुम्हें स्टार्ट करने के लिए दे दिए हैं। जावा की पूरी प्लेलिस्ट दे रखी है, इसके साथ साथ C++ की पूरी प्लेलिस्ट दे रखी है। जल्दी से स्क्रीन शेयर करके तुम्हें दिखाता भी रहता हूँ कि मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। तो ये वीडियो तुम 2024 में देख रहे हो, 2025 में देख रहे हो, बट जब भी ये वीडियो तुम देख रहे हो ना, इस roadmap को तुम प्रॉपर फॉलो कर सकते हो। इससे तुम्हारा dsa भी हो जाएगा, इसके साथ साथ और भी बहुत सारी चीज़ें जिनके बारे में बात करने वाले वो भी हो जाएंगी। सबसे पहले आ जाता है तुम्हारा जावा के रिसोर्सेज। तो यहाँ पर क्लिक करोगे तो मैंने पूरी जावा की प्लेलिस्ट बना रखी है, from basics of Java to advanced problems तुम्हारी जितनी भी होते हैं। फॉर एग्जाम्पल इसमें हमने ये भी तुम्हें सिखा रखा है कैसे डीपी वगैरह कर सकते हो, बट इस वाली में तुम्हें बेसिक्स ऑफ जावा मिल जाएगा। आगे सब चीज़ों के साथ रिसोर्सेज अटैच्ड है। बेसिक्स ऑफ जावा तुम यहाँ से सीख सकते हो और C++ के रिसोर्सेज भी मैंने ऐड कर रखे हैं। बेसिक्स ऑफ C++ तुम यहाँ से सीख सकते हो। इससे तुम्हें पता चल जाएगा एरियाज क्या होते हैं, स्ट्रिंग्स क्या होते हैं, तुम्हारे पॉइंटर्स वगैरह क्या होते हैं, इसके अलावा तुम्हारे वेरिएबल्स क्या होते हैं, फॉर लूप कैसे चलता है, if else कैसे चलता है, and you can get started with any one of the languages. ठीक है, सबसे पहले तुम्हें ये करना है, स्टार्टिंग के 5 से 10 दिन के अंदर जल्दी से एक लैंग्वेज सीख लेनी है। तो जब तुम्हें जावा और C++ के बेसिक्स सीख लिए होंगे, उसके बाद तुम्हें क्या करना है, डे 1 और 2 में स्पेस एंड टाइम कॉम्प्लेक्सिटी सीखना है। स्पेस एंड टाइम कॉम्प्लेक्सिटी का मतलब क्या होता है? स्पेस का मतलब होता है कि तुम एक्चुअली जब ये रन कर रहे होगे तो कितनी स्पेस ले रहा होगा तुम्हारा प्रोग्राम, एंड टाइम का मतलब होता है कितना टाइम लगेगा इसको एक पर्टिकुलर आउटपुट लाने के लिए। काफी इंपॉर्टेंट है, जब भी तुम कोई इंटरव्यू दे रहे होगे तो तुमसे ये चीज पूछी जाएगी and it is very important, चाहे किसी भी कंपनी का तुम इंटरव्यू दे रहे हो। इवन अगर तुम किसी सर्विस बेस्ड कंपनी को भी टारगेट कर रहे हो तो वहां पर भी इस टाइप के क्वेश्चन तुम्हारे आते हैं कि इस कोड को एनालाइज करो एंड बताओ इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी है। नेक्स्ट हमारा आता है 3rd to 10th day में तुम्हें क्या करना है, रिकर्जन एंड बैक ट्रैकिंग सीखना है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी सारी कंपनी इससे क्वेश्चंस पूछते हैं। इसका अगर तुम यहाँ पे देखो ना, तो time and space complexity proper एक वीडियो भी ऐड कर रखी है, जिसको तुम जाके डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे तुम्हें पूरा पढ़ा रखा है स्पेस एंड टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होता है। सिमिलरली इसके बाद यहाँ पे अगर तुम जाओगे तो यहाँ पे हमने तुम्हें सिखा रखा है बैक ट्रैकिंग एंड रिकर्जन, इसके वीडियोस मैंने यहाँ पे ऐड कर रखे हैं। तो जिन भी चीज़ों की मैं बात करने वाला हूँ सबके रिसोर्सेज मैंने साथ साथ अटैच कर रखे हैं, तुम जाके इनको डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। 11 to 25 day में क्या करना है, हमें बेसिक लीनियर डेटा स्ट्रक्चर करना है। तुमने थोड़ा बहुत जब लैंग्वेज कर रहे हो तो कर लिया होगा, अब इसके यहाँ पे तुम्हें प्रॉब्लम्स भी सॉल्व करनी है। Arrays, link list, stacks and queues ये आपको करना है। ये वाले roadmap फॉलो करने से ना तुम ये मत एक्सपेक्ट करना कि तुम बहुत बाप बन जाओगे, बट तुम्हें सारी चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सजेशन, ये करने के बाद तुम्हें क्या करना है, कॉन्टेस्ट देना स्टार्ट कर देना है। कॉन्टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, एक्चुअली रियल वर्ल्ड तुम्हें पता चल रहा होता है जब तुम टेस्ट दे रहे होगे, ऑनलाइन असेसमेंट दे रहे होगे तो किस टाइप का प्रेशर होता है। And it is very important, जितना जल्दी करना स्टार्ट करोगे उतना तुम्हारे लिए बढ़िया रहेगा। 26 to 40 day में हम क्या करने वाले हैं, सर्चिंग सीखेंगे, सॉर्टिंग सीखेंगे। सॉर्टिंग में 5 एल्गोरिथम इंपॉर्टेंट होते हैं, इसके अलावा और भी होते हैं जो तुम सीख सकते हो। Then hash maps हो गया, ट्रीज हो गया, हीप्स हो गया एंड स्लाइडिंग विंडो हो गया। इनकी मोस्टली के मैंने वीडियोस अटैच कर रखे हैं, जिसकी नहीं है तुम गूगल करके आराम से अपने आप देख सकते हो, ठीक है। बाकी इसके अलावा यार तुम AlgoPrepX definitely checkout कर सकते हो, वहाँ पे तुम्हें सारे रिसोर्सेज मिल जाते हैं, DSA की सारे टॉपिक्स हमने पढ़ा रखे हैं। बाद तुम्हारे पास डेव भी मिल जाता है, LLD भी मिल जाता है, प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग भी मिल जाता है, कोर सब्जेक्ट्स मिल जाते हैं, तुम्हारे कोर सब्जेक्ट्स में सारे OSDBMS, OOPS, computer network सब कुछ आ जाता है। ये सब चीजें एक साथ तुम्हें 2500 वाले प्राइस पॉइंट में मिल रही होती हैं। एंड इसके बाद जो चैलेंज की हम बात कर रहे हैं वो मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा, चैलेंज एंड तक वेट करना है, ठीक है। चैलेंज में एक्सप्लेन करूंगा, उसमें तुम्हें इसी का 3 लोगों को सब्सक्रिप्शन मिल रहा होगा, ठीक है। ये हमने कर लिया। नेक्स्ट उसके बाद 41 to 65 days में तुम बेसिकली क्या कर रहे होगे, तुम ग्राफ एंड डायनामिक प्रोग्रामिंग कर रहे होगे। अब ग्राफ्स में देखोगे तुम्हें BFS DFS करना होता है, shortest path for all like from source to all vertices, Dijkstra करना होता है। सारे मतलब मैंने इंपॉर्टेंट वाले तुम्हारे एल्गोरिथम्स लिख दिए हैं जो तुम्हें करने होते हैं। एंड फिर डायनामिक प्रोग्रामिंग में तुम्हें मेमोराइजेशन और टैबुलेशन सीखना होता है। टैबुलेशन एंड मेमोराइजेशन दोनों इंपॉर्टेंट है। मेमोराइजेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए होता है because तुम ये रिकर्जन से मेमोराइजेशन पे जा रहे होते हो and it will definitely help you out. Next 66 days to 75 days में हमें ऊप्स ऊप्स थोड़े बहुत सीखने हैं, थोड़े बहुत तुम ऊपर भी क्लासेस वगैरह में सीख लोगे। एंड फाइनली 76 to 90 days में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करने हैं, हमें नंबर थ्योरी हो गया, तुम्हारा बिट मैनिपुलेशन हो गया, ट्राइज हो गया, जो और पूछे जाते हैं। एंड साथ साथ हमें कॉन्टेस्ट देते रहना है। ये बेसिक तुम्हारा 90 डेज का DSA roadmap है। इससे हुआ क्या, इससे तुम एक बहुत प्रो कोडर नहीं बनोगे, मैं पहले बता रहा हूँ, बट इससे तुम्हें डेटा स्ट्रक्चर सारे आ जाएंगे, तुम सीख जाओगे एग्जैक्टली कौन सा डेटा स्ट्रक्चर कहाँ लग रहा होता है, इसमें कितनी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लग रही होती है। तुम मीडियम एंड तुम्हारे इजी क्वेश्चंस करने लग जाओगे। इसके बाद हार्ड करने के लिए तुम्हें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी जल्दी तुम बाकी चीज़ें भी कर पाओगे। नेक्स्ट, ये तो चलो तुमने कर लिया, DSA VSA सीख लिया, अब तुम्हें प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस करने के लिए भाई 151 के AlgoPrep मैंने शीट बना रखी है, वीडियो मैंने अटैच कर दी है, यहाँ पे जाकर तुम शीट ले सकते हो, शीट का एक्सेस करके तुम पूरा अपना यहाँ से आराम से पढ़ सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट चीज आती है तुम्हारी प्रोजेक्ट आइडियाज। अब तुमने ये सब कर लिया, तुम्हें रेज्यूमे बनाना पड़ेगा, रेज्यूमे बनाने के लिए प्रोजेक्ट्स बनाने पड़ेंगे, प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए मैंने प्रोजेक्ट आइडियाज की एक यहाँ पे ऐड कर रखा है। इसके साथ साथ AlgoPrepX में भाई देखो 3 तुम्हें रेज्यूमे के लिए प्रोजेक्ट्स बना देते हैं, उसको तुम मोल्ड करके अपना और चेंज वेंज कर सकते हो, बट तुम्हें बहुत सारी चीज़ें सिखा दी जाती हैं। GUI clone बनाया जाता है तो तुम एक स्ट्रीमिंग सर्विस बना सकते हो। इसके अलावा व्हाट्सएप का फायरबेस के साथ क्लोन बनाना सिखाया जाता है कि चैट एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं, तो तुम उससे कुछ मस्त सी चीज़ और बना सकते हो। इसके बाद important tips for resume, resume तुम्हें कैसे बनाना है।
इस वीडियो में तुम्हें सिखा दिया जाएगा। एंड उसके बाद important tips for LinkedIn profile. LinkedIn profile में क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। मैंने रिक्रूटर्स के साथ काफ़ी पॉडकास्ट करे रिसेंट टाइम्स में, गूगल, अमेजॉन, माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनीज में काम किया उन्होंने, TCS में काम किया हुआ है, डेलॉइट में काम किया हुआ है, मतलब सर्विस प्रोडक्ट दोनों कंपनीज में काम किया हुआ है, दोनों तरीके के लोगों को हायर किया हुआ है। तो उन्होंने बहुत अमेजिंग अमेजिंग चीज़ें बताई हुई थी। आई बटन में उसका लिंक भी आ रहा होगा, अगर तुम्हें पॉडकास्ट पूरा देखना है तो वो तुम देख सकते हो। एंड फाइनली ऑफ कैंपस के कुछ टिप्स हैं जो तुम फॉलो कर सकते हो। तो ये हमारा हो गया बेसिक roadmap. अब आ जाते हैं नेक्स्ट चीज़ पे, AlgoPrep 90 days DSA challenge. यहाँ पे तुम्हें AlgoPrepX का सब्सक्रिप्शन मिल रहा होगा टॉप 3 लोगों को। अब टॉप 3 लोग कैसे होंगे, अब रैंडमली चूज करे जाएंगे। जो जो इस चीज़ में पार्टिसिपेट करना चाहता है, नीचे FREE trial है एक, ठीक है, 3 डेज का तुम्हें FREE trial मिल रहा होगा, तुम जाके उसमें अनेबल लाइक एनरोल टाइप कर लो, we'll get all your details, हमें पता चल जाएगा तुम इस चैलेंज के लिए इंटरेस्टेड हो। साथ साथ 90 डेज तक कोड करना है हर माइलस्टोन पे, हर माइलस्टोन मतलब हर मंथ के एंड पे तुम पोस्ट कर दो सोशल पे, 30 day, 60 day and 90 day. First day जब तुमने स्टार्ट किया, 90 डे सारी चीज़ें तुम्हें करनी है, तुम अपना पोस्ट करते रहो, पढ़ते रहो, चीज़ें करते रहो। एंड में तुम्हें दिखाना है कि मैंने इतनी प्रोग्रेस कर लिया, मैंने रोज़ कोड किया है, अपना ग्राफ वगैरह डाल के पोस्ट कर सकते हो, मेरे को टैग कर देना, AlgoPrep को टैग कर देना, एंड बस 3 लकी विनर्स को हम चूज करेंगे and we'll give you the membership for 2 years for free. 2 साल की मेंबरशिप तुम्हें फ्री मिल जाएगी। 2 साल की मेंबरशिप अराउंड 4500 5000 के आसपास आती है, वो तुम्हें टोटली फ्री मिल जाएगी। एंड बाकी सब लोगों को एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा जो भी FREE trial में एनरोल करते हैं। तो this is the challenge. Next चीज़ पे आ जाते हैं हम जल्दी से, AI वाली, ठीक है। अब AI को तुम कैसे यूज कर सकते हो, सबसे पहले आता है विजुअलाइज करो, एल्गोरिथम्स को विजुअलाइज करो। डायरेक्टली AI से करना है AI से कर सकते हो, बट बहुत सारे विजुअलाइजर्स तुम्हें ऑनलाइन मिल जाते हैं। एक तो तुम AI से अपना खुद का विजुअलाइजर बनाने का ट्राई कर सकते हो, that would be a very good project for you as well. But मैंने एक तुम्हारे लिए विजुअलाइजर ढूंढ लिया था, majorly sorting and path finding के लिए होता है। तुम सॉर्टिंग एंड पाथ फाइंडिंग इससे चेकआउट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे मर्ज सॉर्ट, हमने जैसे सॉर्टिंग के 5 एल्गोरिथम डाली, सारे का यहाँ पे मिल जाता है। हमने निकाला ये एंड इसको कर दिया गो, तो हमें दिखाएगा कि कैसे एग्जैक्टली सॉर्टिंग एल्गोरिथम चल रही होती है। ऐसी चल रही होती है, मिड में से ब्रेक करते हैं, फिर उसके मिड में से ब्रेक करते हैं, फिर उसके मिड में से ब्रेक करते हैं, फिर कंपेयर करते रहते हैं, कंपेयर करते रहते हैं। तो पहला लेफ्ट साइड पूरा हो जाता है, फिर राइट साइड हो जाता है, ऐसे देखोगे, फिर दोनों को वो कंबाइन करके पूरा सॉर्ट हो जाता है। सिमिलरली पाथ फाइंडिंग एल्गोरिथम में हम यहाँ पे सेम चीज़ देख सकते हैं। एक अच्छा प्रोजेक्ट भी है, तुम इसको होस्ट भी कर सकते हो, बाकी लोग यूज़ भी कर सकते हैं। अब इसमें मैंने एल्गोरिथम रजिस्ट्रा यूज़ करी और हमने इसको बोल दिया गो, तो इस तरीके से तुम्हारा बनाया जाता है। इसमें हम ऐसे वो लगा सकते हैं अलग अलग ब्लॉक्स कि भाई यहाँ से नहीं जा सकते तुम, यहाँ से नहीं जा सकते, यहाँ से नहीं जा सकते, एंड फिर बोलेंगे इसको कि अब पाथ फाइंड करके दिखा। अब ये ट्राई कर रहा है कैसे पाथ फाइंड कर सकते हैं, तो भाई ने पाथ फाइंड कर दिया, ठीक है। एक ये चीज़ हो गई सबसे पहले। सेकंड चीज़ आती है, तुम एक कस्टमाइज प्लान बनवा सकते हो, ठीक है। तुम बोल सकते हो यार मेरे को ये टॉपिक्स अच्छे से नहीं आते, मेरे लिए एक 3 हफ्ते का प्लान बना दो, 2 हफ्ते का प्लान बना दो, क्वेश्चन ऐड कर देना मीडियम हार्ड। मैंने सेम चीज़ ट्राई करके भी देखी थी तुम्हारे लिए, तो तुम देख सकते हो। You are an experience software engineer, 7 years experience, तुम DSA mentor भी हो, मैंने इसको बताया, मैंने इसको बोला कि भाई मेरे लिए ना एक डायनामिक प्रोग्रामिंग का स्टडी प्लान बना दे। तो भाई ने बहुत बढ़िया स्टडी प्लान बना दिया, मैंने इसको खुद ट्राई करके देखा। तुम यहाँ पे सारे रिसोर्सेज भी ऐड कर दिए हैं, इसके बाद तुम्हारे प्रॉब्लम्स भी ऐड कर दिए हैं। अगर तुम देखोगे तो यहाँ पे तुम्हारे प्रॉब्लम्स भी ऐड हो चुके हैं कि leetcode का ये वाला कर लो, leetcode का ये वाला क्वेश्चन कर लो, ये वाला क्वेश्चन कर लो। इस तरीके से तुम प्लान वगैरह अपने बना सकते हो and you can use AI actually to help you out. किसी और की जरूरत नहीं है, तुम इससे अपना प्लान भी बनवा सकते हो या फिर अपने प्लान को अपने हिसाब से टेलर करा सकते हो। यार मैंने ये ये चीज़ें कर ली हैं, जैसे जो मैंने 90 डेज प्लान दिया है वो काफ़ी जेनेरिक है, किसी ने कुछ भी नहीं किया हुआ तो it will be good for a beginner, पर तुमने ऑलरेडी चीज़ें कर रखी है तो उसको ये प्लान दे सकते हो एंड आस्क देम कि मैंने इतनी चीज़ें कर रखी हैं, modify this plan for me, and GPT तुम्हारे लिए मॉडिफाई कर देगा। जीपीटी, क्लॉड, जेमिनाई जो भी तुम्हें यूज़ करना तुम यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट, तुम मॉक इंटरव्यूज दे सकते हो। मैंने एक दो वेबसाइट्स तुम्हारे निकाली हैं। एक तुम्हारे आती है ऑफर डे एआई करके एक वेबसाइट है जिसपे तुम जाके मॉक इंटरव्यूज वगैरह दे सकते हो। दूसरी फाइनल राउंड एआई करके एक वेबसाइट है जिसपे जाके तुम दे सकते हो। यहाँ पे तुम्हें एआई से मॉक इंटरव्यूज बेसिकली तुम बेसिक अपने मॉक इंटरव्यूज वगैरह दे सकते हो। दोनों है, यहाँ पे तुम दोनों वेबसाइट को चेक कर सकते हो। एआई इंटरव्यू का तुम्हें यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है एंड सिमिलरली यहाँ पे भी तुम्हें एआई मॉक इंटरव्यू का ऑप्शन मिल जाता है। दोनों से तुम मॉक इंटरव्यूज वगैरह दे सकते हो। एंड थर्ड वेबसाइट है प्राम, प्राम पे भी तुम फ्री मॉक इंटरव्यूज दे सकते हो। इन तीनों को तुम यूज कर सकते हो to give mock interviews. And last but not the least, जब तुम कोई भी चीज़ कोड करो, कोड करने के बाद उसको एआई को दे सकते हो, उसको बोल सकते हो इसको रिव्यू करो, what are the things that I might not have done. अब इसमें तुम्हारी कैसे हेल्प होगी, अगर तुम गूगल का इंटरव्यू दे रहे हो तो तुम जीपीटी को बता सकते हो कि तुम गूगल इंटरव्यूअर हो for the last 7 years, 5 years, 6 years and help me improve my coding practices या फिर कोडिंग स्टाइल, ताकि मेरा गूगल में सिलेक्शन के चांसेस इंक्रीज हो जाए। मतलब मैं तुम्हारा पूरा डॉक दे दूंगा जहाँ पे सारे ऐसे प्रॉम्प्ट्स वगैरह लिखे होंगे, टेंशन मत लो। तो तुम्हें कुछ भी नहीं करना है। FREE TRIAL के लिए जब तुम एनरोल करोगे वहाँ पे अपना contact number and email ID डाल देना। I share both the things with you on WhatsApp, links वगैरह भी तुम्हें मिल ही जाएंगे, तुम वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। बस उसको अपना कोड तो बोलो कि यार इसमें क्या क्या गलतियाँ हैं जो मैं इंप्रूव कर सकता हूँ, वेरिएबल नेम्स वगैरह बेटर हो सकते हैं, कोडिंग पैटर्न या स्ट्रक्चर बेटर हो सकता है, and you will improve a lot for sure. तो बस this is it यार, ये सारी चीज़ें तुम करो, DSA तुम सीख लोगे। And yeah thank you so much for watching this video. I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए।